हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मेरा नाम है कशफुर और इस वीडियो में मैं आपको बिजनेस अपडेट देने वाला हूँ marksans pharma का। क्या ये स्टॉक के अंदर आप आज भी एंट्री कर सकते हो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के लिए? ये डिपेंड करता है कि फिलहाल उस कंपनी के अंदर में चल क्या रहा है, तो उसके बारे में हम बात करने वाले बिजनेस हाईलाइट के बारे में, कंपनी के स्ट्रैटेजी और प्लान के बारे में, क्योंकि इस कंपनी के ऊपर ऑलरेडी मैंने फंडामेंटल रिसर्च बहुत पहले किया था, लेकिन अभी क्या-क्या चेंजेस हुए इस कंपनी में जिससे क्या ये कंपनी लॉन्ग टर्म में और ऊपर जा सकता है कि नहीं, उसके बारे में बात करेंगे। जैसे कि आप जानते हो स्टॉक के अंदर में last three days four days session से कंटिन्यूसली अपर सर्किट लग रहा है। इस कंपनी का 2016 में आपने देखा इसका हाई एक सौ छह रुपए के आसपास था और अभी के टाइम पे ये 94 रुपीस के आसपास ये स्टॉक चल रहा है। तो चांसेस है ये स्टॉक बहुत सारे ब्रोकरेज ने 95 रुपीस का टारगेट दिया था, टारगेट हिट हो चुका है। सो शायद बहुत सारे लोग प्रॉफिट बुकिंग करें या बहुत सारे लोग हंड्रेड एक सौ पाँच रुपए के आसपास वेट करें तब एग्जिट कर लेंगे लोग, ठीक है। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में देखें तो क्या ये स्टॉक मल्टीफोल्ड रिटर्न दे सकता है, मतलब 300-400 पे जा सकता है कि नहीं, ये डिपेंड करता है कि कंपनी के प्लानिंग पे, स्ट्रैटेजी पे, एक्सपांशन पे। ये इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले, जो पहले के वीडियोस में इतना ज्यादा डिस्कशन नहीं किया है, राइट। सो let's start करते हैं और जानते हैं इस कंपनी के बारे में। सो, यहाँ पे मैं कंपनी का जैसे जानते हो कि marksans pharma एक छोटी सी फार्मास्यूटिकल कंपनी है जिनके और तीन सब्सिडरीज है जो कि यूके में है, आपका यूएसए में है और इनका जो ऑस्ट्रेलिया में भी है, राइट। इनके जो तीन सब्सिडरी कंपनी आप यहाँ देख सकते हो, बेलिस हेल्थ केयर है, रेलकॉन केमिकल है, टाइम कैप लैब्स है जो कि ओटीसी के अंदर ये डील करता है पूरा का पूरा, जो हम आगे और डिटेल में देखेंगे, राइट। ये कंपनी पूरा का पूरा ओटीसी और प्रिस्क्रिप्टिव ड्रग्स के अंदर डील करता है, राइट। यहाँ से अगर आप देखो ये कंपनी का जो अब, आ, गोवा में अच्छा खासा फैसिलिटीज है, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है, साथ साथ में आपका यूएसए में, यूरोप में। सो इस कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर रहा है। लेकिन इस कंपनी में आप देखोगे बीटा 3.27 के आसपास है, मतलब स्टॉक थोड़ा सा रिस्की, अगर आप अभी एंट्री करोगे तो काफ़ी आपको थोड़ा सा झटका लग सकता है, लेकिन अगर आपका पाँच साल का प्लानिंग है तो शायद फायदा हो सकता है। लेकिन अभी हम उस कंक्लूजन पे नहीं आएंगे जब तक कंपनी का फिलहाल बिजनेस हाईलाइट चेक ना कर ले। लगभग एक साल में 160% का रिटर्न दिया, मतलब ऑलरेडी बहुत ज़्यादा स्टॉक ने रिटर्न दे चुका है, राइट। सो इस कंपनी का अगर आप बिजनेस ओवरव्यू देखो तो ये कंपनी पेन मैनेजमेंट या को जो माइग्रेन ये सब जो दवा आप खाते हो वहां से कंपनी का सबसे ज्यादा बिजनेस आता है, 604 करोड़ के आसपास दिखा रहा है। उसके बाद एंटी डायबिटिक से 150 करोड़, कफ एंड कोल्ड से 124 करोड़, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम 124 करोड़, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल 101 करोड़, बाकी C N S, anti allergic, ये सारे के सारे ये कंपनी ड्रग मैन्युफैक्चरिंग करती है, जिसमें 59% के आसपास जो कंपनी को बिजनेस है ओवर the counter से आता है। मतलब इसके लिए जो, जो भी आप ये डायरेक्ट जाकर के दवा मेडिकल से ले सकते हो उसके लिए डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं है। वहीं पे बाकी 41% के आसपास जो बिजनेस है उसके लिए प्रिस्क्रिप्टिव ड्रग्स लगता है, मतलब जो मतलब डॉक्टर का लिखा पड़ा लिखाई चलता है, राइट, वो चाहिए, प्रिस्क्रिप्टिव चाहिए, राइट। सो ये कंपनी का प्लस पॉइंट है जो कि जिससे मुझे ये कंपनी का पहले ही बेहतर लगा था कि स्टॉक, इसलिए मैंने उस टाइम पे ये स्टॉक बाय किया था। इस कंपनी का ऑलमोस्ट आप देख सकते हो यूएस और यूरोप से 42-43% के आसपास रेवेन्यू उधर से ही आता है, और टोटल अगर कंबाइन करें तो पूरा रेगुलेटेड मार्केट से 95% के आसपास बिजनेस इस कंपनी को रेगुलेटेड मार्केट से आता है, यूरोप एंड यूके और ऑस्ट्रेलिया।
राइट। और ये कंपनी का जो बिजनेस मॉडल अभी के टाइम पे फॉरवर्ड इंटीग्रेटेड बिजनेस मॉडल है, मतलब ये कंपनी दवा मैन्युफैक्चर करती है, उसको सप्लाई एंड डिस्ट्रीब्यूट करती है और डायरेक्टली आपका एंड यूजर रिटेल, रिटेल जो कस्टम रिटेल जो आपके हॉस्पिटल्स हो गए या फिर आपका जो रिटेल स्टोर्स हो गए वहाँ पे ये करती है। रिसेंटली कंपनी कंपनी आपका जो प्रेजेंस है ये इसके अंदर बना रही है सॉफ्ट जेल सेगमेंट। जो सॉफ्ट जेल जो आप दवा खाते हो और वो ऑटोमेटिक पिघल जाना चाहिए, उसके अंदर में कंपनी फिलहाल एंट्री की है, राइट। इस कंपनी का अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट मैंने कहा कि पेन मैनेजमेंट से सबसे ज़्यादा बिजनेस आता है। 2021 में 43.9% के आसपास कंट्रीब्यूशन था। उसके बाद कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, और ये आप देख सकते हो 2020 से 2021 में कितना ज़्यादा इंक्रीज हुआ है, मतलब लोगों को दर्द ज़्यादा। सिंपल टर्म में कहूँ तो अगर 13% से ग्रोथ देखने को मिला with respect to last year, right. So यहाँ पे हमको इस कंपनी का बिजनेस क्लियर हो गया कि कंपनी खास करके pain management, cardiovascular system, cough and cold, central nervous system और एंटी डायबिटिक्स में ही कंपनी सबसे ज़्यादा बिजनेस कमा लेती है, राइट। उसके बाद हमका अभी आपको देखना है कि इनका niche formulation with a few competitor. अभी के टाइम कंपनी कुछ इंपॉर्टेंट सेगमेंट पे उस पर फोकस करे जहां पे दूसरे प्लेयर्स नहीं है, जो इस कंपनी का कॉम्पिटिटिव एडवांटेज भी है। So differentiated offering, so focus on soft gel capsule with a view to build a differentiated set of offering in the crowded generic market. So generic market अभी के टाइम पे जो यूएसए इंडिया की बात करें तो पूरे वर्ल्ड का ऑलमोस्ट 40% वॉल्यूम इंडिया ही कॉन्ट्रीब्यूट करता है, और इन टर्म्स ऑफ वैल्यू की बात करें तो 20%, राइट। और खास करके हम एक्सपोर्ट यूएस यूरोप में बहुत ज़्यादा करते हैं, और ये कंपनी सॉफ्ट जेल कैप्सूल में, जिससे ये कंपनी और ज़्यादा डिफ्रेंशिएट कर पा रहा है दूसरे प्लेयर से, क्योंकि लिमिटेड कंपटीशन, बहुत कम प्लेयर है जिस सेगमेंट में ये डील करने वाली, वहाँ पे soft gel formulation plus other economic, technical and patent constraint. तो ये कंपनी के पास उस चीज़ का कॉस्ट एडवांटेज है, टेक्निकल पेटेंट, ये सारा का सारा चीज़ है जिससे ये कंपनी इस सेगमेंट में अच्छा करेगी, क्योंकि प्लेयर्स भी उस सेगमेंट में काफ़ी कम है। और barrier, high barrier to entry because pharmaceutical company definitely, तो दूसरी कंपनी को एंट्री करना इस सेगमेंट में थोड़ा सा टफ रहेगा। Selective, selectively targeted larger, Marksans has filed soft gel product in all the major market including USA, UK, Europe, Canada, Australia, Russia etcetera. और ये जो मार्केट शेयर है, अगर हम बात करें यूएसडी 9 बिलियन डॉलर के आसपास यूएस में ये मार्केट है कम से कम जो सॉफ्ट जेल का। और ये कंपनी एक ऐसा प्लेयर जो इस सेगमेंट में घुस चुका है, मतलब कंपनी को एक अनदर एडवांटेज है। पहला इनका ओटीसी का एक एडवांटेज आपको दिखा, दूसरा ये सॉफ्ट जेल में अंदर एंट्री की है जिससे इस कंपनी को लॉन्ग टर्म में फायदा होगा। 9 बिलियन डॉलर के आसपास वो मार्केट है, तो एक कंपनी आराम से कुछ ना कुछ तो कैप्चर कर लेगा जिससे कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज होगा, right. New approvals, 6 new approvals are awaited in US. और कंपनी ने नए छह जो ड्रग्स है उन्होंने फाइल किया, वो अप्रूवल वेटिंग में चल रहा है। मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी की बात करें, इनका गोवा में 2.4 billion soft gel capsule per annum के हिसाब से प्रोड्यूस कर सकते हैं।
और जिससे ये डिमांड ज़्यादा से ज़्यादा मीट कर सकते हैं। साथ साथ ऑल नेसेसरी अप्रूवल बाय इनके पास साथ साथ में जो भी अप्रूवल्स चाहिए रहते हैं लाइसेंस सर्टिफिकेट वो भी है अवेलेबल है U S F D A, U K M H R A और बाकी अदर रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ की, राइट। सो यहाँ से साफ साफ नजर है कि कंपनी के पास कॉम्पिटेटिव एज भी है छोटा कंपनी होने के बावजूद। उसके बाद इनका फिलहाल की फोकस एरिया 2021 के हिसाब से अगर हम बात करें इनके जो मीटिंग्स के अंदर में चल रहा था तो इनका फिलहाल क्या है जिसकी वजह से कंपनी और ग्रो हो सकता है। तो पहला इनका एक्सपांशन पे फोकस है, 95% का रेवेन्यू इनका रेगुलेटरी मार्केट से आता है and expected to further expand in these market through continue push of existing product. जो इनके पास एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स पोर्टफोलियो है, जो भी ये दवा बनाते हैं वो और ज़्यादा डीप पूरे मार्केट में और अच्छी तरह से बेचना चाहते हैं और जितना जहां नहीं पहुंचा उस एरिया से वो और अंदर घुसना चाहते हैं और नए नए ज्योग्राफीज को डिस्कवर करना चाहते हैं। दूसरा इनका प्लान है प्रोडक्ट लॉन्च। साथ साथ में कंपनी प्लान करे कि और ज़्यादा प्रोडक्ट लॉन्च करे। The company has prepared pipeline of new products for the UK and USA market that are expected to drive revenue growth by 2025। मतलब 2025 तक ये कंपनी का जो नए नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करने वाले जहां पे यूएस और यूके में, जिससे इस कंपनी को 2025 में जाकर के इनका रेवेन्यू का उसमें फायदा देखने को मिलेगा। तो ये दूसरा चीज आपको नोटिस करना है। तीसरा inorganic expansion. The company has plan to acquire manufacturing assets in India. So ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग एसेट इंडिया में और एक्वायर करने वाली है। साथ साथ marketing licence in Europe and USA to expand business operation in regulated market, जिससे ये कंपनी जिनसे ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग एसेट होगा तो कंपनी जो 2.5 बिलियन के आसपास जो पर एनम के हिसाब से सॉफ्ट जेल कैप्सूल प्रोड्यूस करी उससे ज़्यादा प्रोड्यूस कर पाएगी। साथ साथ में मार्केटिंग लाइसेंस लेने के पीछे ज़्यादा फोकस करे तो कंपनी और बेहतर कर सकता है। तो इनके एक्शंस में फिलहाल दिख रहा है कि इनका जो फोकस एरिया क्या है। उसके बाद backward integration. The company has a robust forward integrated business model and plan to backward integrate into API manufacturing. So company जैसे आपको मालूम कि ऑलरेडी uh, पूरा का पूरा फॉरवर्ड बिजनेस मॉडल है, लेकिन अभी के टाइम पे कंपनी चाहती है कि बैकवर्ड इंटीग्रेशन मॉडल के अंदर भी एंट्री करे सो that पूरा का पूरा वैल्यू चेन ये कंपनी डिराइव कर सके, स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक ये कंपनी अकेला करे, किसी और थर्ड पार्टी पे डिपेंडेंट ना रहे, जिससे कंपनी का कॉस्ट डिक्लाइन होगा, इकोनॉमिक स्केल पे प्रोड्यूस कर पाएंगे और अच्छा खासा रेवेन्यू कमा पाएगी, राइट। ये पूरा का पूरा अपडेट है, इसके लिए इस कंपनी पे वीडियो बना रहा हूँ। उसके बाद और अपडेट ले लेते हैं। Continuing its expansion strategy in existing market, Marksans launch 5 new products in UK and Europe market. अभी के टाइम पे एफ वाई ट्वेंटी वन में कंपनी ने 5 नए प्रोडक्ट्स यूके और यूरोप में लॉन्च किए, जिससे इनका जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट पोर्टफोलियो और इंक्रीज हो सके और डीप पेनिट्रेशन कर सके उस एरिया में। Capacity expansion at US facility completed, मतलब इनका जो कैपेसिटी इंक्रीज करना था यूएस फैसिलिटी जहां पे इनका अवेलेबल है मार्कसन्स यूएसए जो है उसको इंक्रीज किया है। Addition of packaging and manufacturing line, साथ साथ में जो एडिशनल जो पैकेजिंग हो गया, साथ साथ में जो मैन्युफैक्चरिंग लाइन है, यूनिट्स है, वो और उन्होंने सेटअप किया। मतलब कंपनी के पास डिमांड आ रहा है, कस्टमर्स आ रहे हैं, इसके लिए इस कंपनी का बिजनेस ग्रो हो रहा है। तीसरा इनका प्रोडक्ट पाइपलाइन की बात करें, अभी के टाइम पे क्या क्या प्रोडक्ट्स इनका पाइपलाइन में है। So plan to file 12 A N D A in US. So company लगभग 12 एब्रीवेटेड न्यू ड्रग्स अप्रूवल इस साल में कंपनी प्लान कर रही है फाइल करने का 2021-22 के बीच में। साथ साथ में 20 M A, 20 M A मतलब marketing authorisation UK and Australia, और साथ साथ में मार्केटिंग ऑथोराइजेशन मतलब जो लाइसेंस एक्वायर करने के पीछे कम से कम 20 यूएसए, यूके और ऑस्ट्रेलिया में, जिससे कंपनी और ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट कर पाएगी और ज़्यादा बिजनेस कर पाएगी, right. Plan to file seven D M F, मतलब सेवन डी एम एफ मतलब जो ड्रग मास्टर फाइल होता है जो कि आपको एक सबमिट करना पड़ता है बिफोर आप वो ड्रग को मैन्युफैक्चरिंग करना चालू करो। Next two years for the API business, तो जो एपीआई बिजनेस में एंटर करना चाहते हैं उसके लिए सेवन डी एम एफ इन्होंने फाइल किया हुआ है ओवर द पीरियड. सो यहाँ से साफ साफ नजर आ रहा है कि इनके एक्शंस में कि कंपनी डेफिनेटली चांसेस है कि स्टॉक दो सौ ढाई सौ के आसपास जा सकता है पाँच से छह साल में, राइट। उसके बाद plan, plan to launch three four products in F Y twenty two in USA, मतलब 2022 में कंपनी कम से कम तीन से चार प्रोडक्ट और यूएसए में लॉन्च करेगी, ये भी साफ साफ दिख रहा है। ए एन डी एन और बात करें अगर marketing authorisation is continue in US and Europe for shorter time to market, shorter time to market. So अभी के टाइम पे कंपनी जो नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करना चाहती है साथ साथ में मार्केटिंग लाइसेंस ऑथोराइजेशन ये सब लेने पे काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रही है यूएस और यूरोप में। उसके बाद Marksans plans to incur capex of 200 crore over the two years for both formulation and API. So company अभी के टाइम पे कम से कम आने वाले दो साल में 200 करोड़ के आसपास का कैपेक्स है वो लोग खर्चा करने वाली है, सो that ये कंपनी फॉर्मुलेशन और एपीआई का जो कैपेसिटी और ज़्यादा इंक्रीज कर सके, राइट। इसके बाद रिसेंटली इस कंपनी का जो स्टॉक प्राइस ऊपर जा रहा है उसमें OrbiMed Asia for Mauritius can buy 4.93 warrants worth of six three sixty five crore in the company. It is going to be one of the largest pharma funds. Simple term में कहूँ तो एक बड़ी कंपनी है जो मॉरिशस बेस्ड है, उन्होंने आ, आपका जो मार्क्सन्स फार्मा है उसके अंदर में 365 करोड़ वर्थ ऑफ शेयर्स जो उन्होंने 73 रुपीज़ के आसपास बाय कर लिया, जिसके वजह से स्टॉक के अंदर आपको तेजी दिख रहा है। सो ये एक सबसे प्लस पॉइंट है क्योंकि इतनी बड़ी कंपनी जब एक्वायर करती है इतना ज़्यादा फंड, वो भी स्मॉल कैप कंपनी में, सो कुछ तो सोच करके इन्वेस्ट किया, मतलब स्मार्ट मनी मूव, मूव हुआ है, मतलब कंपनी पाँच छः साल में अच्छा कर सकती है, इसके लिए वो उन्होंने अपना पैसा डाला कि ये पैसा उनका भी ग्रो होगा, राइट। सो ये सारा का सारा चीज़ मुझे हाईलाइट दिख रहा है कि कंपनी के अंदर में बहुत कुछ चेंज हो चुका है जब मैंने पहले रिसर्च किया था और अब के रिसर्च में, राइट। उसके बाद अभी के टाइम पे यूएस में क्या अपॉर्चुनिटी, क्योंकि इनका 42 पॉइंट परसेंट वहीं से बिजनेस आता है, 42.5% के आसपास। तो यहाँ पे देख सकते हो यूएस होल्ड 30 टू 40% के आसपास मार्केट शेयर पूरा वर्ल्ड का फार्मास्यूटिकल्स पे, और उसमें से 2019 में इन्होंने जो नॉमिनल स्पेंड था मेडिसिन पे अराउंड 511 बिलियन रुपी डॉलर के आसपास था 2019 में। चांसेस है 4 टू 5% से इंक्रीज होगा नियर टर्म में because of favourable government programmes and policies की वजह से। और ये कंपनी सॉफ्ट जेल में, जिसमें ऑलमोस्ट 9 बिलियन डॉलर के आसपास मार्केट है यूएसए का, तो उसमें कंपनी कैप्चर करेगी। तो ऐसे साफ साफ नजर आ रहा है कि यूएस का बिजनेस इनका ग्रो होगा और अपॉर्चुनिटी भी दिख रहा है। अब यूएस में जो इनकी कंपनी है Marksans acquired Time Cap Labs which enable Marksans to expand its offering in US market, जो कि उनका एक्सपांशन करने में हेल्प कर रहा है, जो उनकी एक सब्सिडरी कंपनी है। 50 प्लस प्रोडक्ट्स इन वेरियस थेरेपी एरिया सेगमेंट उस सेगमेंट में है। साथ साथ में स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है ओटीसी और आरएक्स ड्रग्स में। Outlook strengthening companies US operation the coming year. So आने वाले वक्त में कंपनी अपना जो ऑपरेशन है यूएस में और इंक्रीज करने वाली बिकॉज ऑफ दिस थिंग्स, क्योंकि अपॉर्चुनिटी साफ साफ नजर आ रहा है। And 3 to 4 new products in portfolio during this year under review. So अभी के टाइम पे कंपनी इस साल में कम से कम 3-4 प्रोडक्ट तो 100% ऐड करने वाली है, यहाँ पे दिख रहा है। सो इन्होंने ऑलमोस्ट अगर हम बात करें सो 23 अप्रूव्ड या फाइल की बात करें 23 अप्रूव कर चुके हैं pipeline for 2 years. So another 12 drugs A N D जो पाइपलाइन इनका दिख रहा है जो 2 साल में शायद अप्रूव हो सकता है। बहुत ज़्यादा रेवेन्यू यहाँ से आता है, 585 करोड़ के आसपास दिख रहा है। और ईयर ऑन ईयर की बात करें यहाँ से इनका जो सेगमेंट है मतलब इस ज्योग्राफी से 34.2% से ग्रोथ देखने को मिला है, राइट। इनका एक्सपांशन प्लान जो यूएसए में 50 plus products various therapy segment in both OTC और आरएक्स में ड्रग करने वाले हैं। टिल अभी तक इन्होंने 2021 तक मार्च की बात करें कम से कम 23 नए A N D A approve file कर चुके हैं टिल डेट, और बहुत सारा इनका 12 अभी उसमें पेंडिंग में चल रहा है। Capacity increase by adding more packaging and manufacturing line. So अभी के टाइम पे उन्होंने अपना जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वो भी सेटअप किया, जो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया। ऑर्गेनिक ग्रोथ की बात करें तो expanding presence in other North American region, increase in A N D A filing of for soft gel doses, वहाँ के लिए भी फाइल कर रहे हैं। Partnership with the leading retailers, जितने भी रिटेल कंपनीज है जो फार्मा की होती है उनके साथ वो टाई अप करे सो that उनका ड्रग अच्छे से बिक सके। फिर न्यू प्रोडक्शन पाइपलाइन 12 एनडीए जो ऑलरेडी मैंने आपको बताया। तो यहाँ से साफ साफ नजर आ रहा है कि expected to grow rapidly, achieve high growth platform in 2025। मतलब ये स्टॉक के अंदर में 4 साल 5 साल से पहले आपको सोचना नहीं, ये साफ साफ खुद कह रहे हैं कि हमको 2025 तक हम और अच्छा रेवेन्यू डिराइव कर पाएंगे यूएस मार्केट से। अगर यूके मार्केट की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं UK and Europe pharmaceutical market is estimated to 468 billion dollar 2016 to 585 billion dollar by 2030। मतलब 2030 तक यूके और यूरोपियन फार्मास्यूटिकल मार्केट कम से कम 585 बिलियन डॉलर के आसपास पहुंच सकता है और 1.6% कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट से ग्रो हो रहा है। और one of the top 5 Indian pharma companies in the UK. So one of the top, मतलब जितनी भी जो टॉप कंपनीज है उसमें से एक मार्कसन्स फार्मा है जो वहाँ पे अवेलेबल है। UK business is driven by its 2 subsidiary जो कंपनी इनका Relcom chemicals and sorry Relonchem and Bel, जो दो इनकी सब्सिडरी कंपनी वो इनके लिए काम करी यूके में। यूरोप की बात करें, Bel has a strong OTC portfolio with 450 plus product, जो मतलब ओटीसी ड्रग के अंदर बात करें तो बेल ऑलमोस्ट 450 प्रोडक्ट्स के आसपास ये डील करता है ओटीसी में। वहीं पे दूसरा जो 50 प्लस प्रोडक्ट इनका पाइपलाइन में है। ये जो ओवरऑल जो मार्केटिंग लाइसेंस जो Relcom chemicals compromise of 162 MA marketing authorization की बात करें, राइट। सो आउटलुक की बात करें तो Bel has 50 plus product in pipeline अभी के टाइम पे, मतलब 50 प्रोडक्ट इनका पाइपलाइन में है जो कि डेवलपमेंट फेज में, जो आने वाले टाइम पे वो फाइल कर सकते हैं, राइट। और इनका अवेटिंग अप्रूवल फॉर Relon chemical awaiting approval for 20 M S in UK market. मतलब जो मार्केटिंग अथॉराइजेशन है वो ऑलमोस्ट 20 ये वेट करे, अगर वो लाइसेंस मिल जाता है तो कंपनी को और ज़्यादा फायदा होगा। 450 प्लस प्रोडक्ट और अभी के टाइम पे 50 प्रोडक्ट पाइपलाइन में बेल का। रेलॉन की बात करें जो इनका एक तरह से कहूँ तो मार्केटिंग अथॉराइजेशन जो पूरा दवा उनका डिस्ट्रीब्यूट करता है, सप्लाई चेन में मदद करता है, वो एक कंपनी है। तो ये ग्रोथ देखने को मिल रहा है। अभी टाइम अभी तक इनके पास 162 अप्रूवल्स है, ये और अप्रूवल्स ले रहे हैं, मतलब कंपनी ग्रो हो रहा है, इनके एक्शंस में साफ साफ नजर आ रहा है। तो ये भी काफी अच्छा खासा बिजनेस यहाँ से कंट्रीब्यूट करते हैं। 42.3% यूके और यूरोप से आता है, 14.1%। सो ये बिजनेस अपडेट था कंपनी का जो साफ साफ नजर आ रहा है। इनका एक्सपांशन प्लान जो ऑलरेडी मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि 20 M A filing plan next 2 years में करने वाले हैं। साथ साथ में developing a range of narcotic and dermatology products, उसके लिए भी ये कंपनी ये प्रोडक्ट और लॉन्च करना चाहती है। Investment in manufacturing facility to develop oral liquid solution, oral liquid solution भी बनाने वाले हैं। साथ साथ में इनका जो आ, देख सकते हैं 2025 का पूरा हाईलाइट दिखा रहा है कि sustainable revenue growth, consistently delivering on profit margin, focus towards Europe, USA and other export destination, one of the key OTC product supplier and private label manufacturer in the industry. So यहाँ पे साफ साफ इनके एक्शन में दिख रहा है कि कंपनी आने वाले वक्त में काफी बेहतर कर सकता है। Wide UK customer base and 100% reach within the distribution channel. So ये सारा का सारा हाईलाइट है 2021 का और बहुत सारा इनको अप्रूवल मिल चुका है, यूएसएफडीए का हो या दूसरा हो। ये कंपनी का अच्छा खासा होलसेलर से, रिटेलर से पहचान भी है यूके मार्केट में, राइट। अब बात करते हैं कंपनी रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे। अगर इस कंपनी का खर्चा देखो आप 2000, आ, कम से कम 2020 में, 2020 में अराउंड 8.3 करोड़ के आसपास रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर था, जो इंक्रीज होकर 2021 में 18.9 करोड़ के आसपास पहुंच गया। मतलब कंपनी बहुत ही ज़्यादा दवा मैन्युफैक्चर करने पे, मतलब D M F A filing करने पे पीछे लगी है, ए एन डी के पीछे लगी है, नए नए दवा लॉन्च करने के पीछे लगी है, इसलिए इस कंपनी का रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉस्ट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है। सो यहाँ पे रिसेंट की प्रोडक्ट लॉन्च जो इन्होंने बनाया है और ये सब उनके दवा के नाम है, आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ पे लॉन्च किया, कार्डियोवेस्कुलर में किया, किसमें किया, यहाँ पे साफ साफ नजर आएगा। ये दवा के नाम है, ये थेरेपी सेगमेंट कौन कौन से है और ये ब्रांड क्या है, क्या उस दवा के नाम का क्या क्या है। तो 4 रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर है, 50 साइंटिस्ट है, 50 प्लस प्रोडक्ट्स इनके पाइपलाइन में है, already three plus three fifty plus doses filed already है, 300 अप्रूव्ड ए एन डी है। तो साफ साफ नजर आ रहा है कि कंपनी बाई ग्रो करने वाला है। सो इसका अपडेट भी काफी बेहतर है कि कंपनी इसके अंदर काम कर रही है, जो इसके रिपोर्ट में नजर आ रहा है, राइट। इनका अगर Q4 देखोगे तो थोड़ा सा सबड्यूड रहा कंपनी का ऑपरेटिंग रेवेन्यू, लेकिन कंटिन्यूसली, कंटिन्यूसली ग्रो हो रहा है। साथ साथ में कंपनी का ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन 61.6% से आप देख सकते हैं यहाँ पे, इस साल में क्वार्टर फोर एफ वाई ट्वेंटी वन में, वहीं पिछले क्वार्टर थ्री एफ वाई ट्वेंटी वन में, अ, सिक्सटी पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास था। तो साफ साफ नजर आ रहा है कि कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन भी इंक्रीज हो रहा है, इबिटा मार्जिन भी इंक्रीज हो रहा है। एक टाइम पे ट्वेंटी पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास था क्वार्टर फोर एफ वाई ट्वेंटी में, अब के टाइम ट्वेंटी एट पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास है, राइट। इस कंपनी का अगर operating revenue year on year देखो तो एक टाइम पे कंपनी का सेल्स कितना था, अगर ऑपरेटिंग रेवेन्यू की बात करें 767 करोड़ के आसपास था 2017 में, अब कितना है 1376 करोड़ के आसपास। तो कंटिन्यूसली कंपनी का रेवेन्यू भी इंक्रीज हो रहा है, ऑपरेटिंग रेवेन्यू। साथ साथ में इबिटा देखो एक टाइम पे 44.7 करोड़ के आसपास था, आज किधर पे 339.6 करोड़ के आसपास। तो कंपनी का इबिटा भी ग्रो हो रहा है, इबिटा मार्जिन भी ग्रो हो रहा है, ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन भी ग्रो हो रहा है। प्रॉफिट आप देख सकते हैं 2017 में सिर्फ 11.3 करोड़ के आसपास कंपनी का प्रॉफिट था, आज प्रॉफिट कितना है 238.5 करोड़। सो ये साफ साफ नजर आ रहा है कि कंपनी का रेवेन्यू, प्रॉफिट हर कुछ ग्रो हो रहा है। साथ साथ में कंपनी का रिटर्न इक्विटी आप देखो 26.3% के आसपास, जो एक टाइम पे 2.6% के आसपास था। सो इस कंपनी के शेयर होल्डर्स भी बहुत अच्छा कमा रहे हैं, रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड भी काफी बेहतर है, कंपनी का नेट डेट टू इबिटा भी काफी लोअर है और कंपनी एक तरह से कहूँ डेट फ्री है, जो कि काफी साउंड है। फिक्स टर्नओवर रेशियो आप देख सकते हो, ये कंपनी अपने एसेट का यूटिलाइजेशन बहुत बेहतरीन करके सेल्स भी अच्छा खासा जनरेट कर रही है, 4.4 टाइम्स के आसपास पहुंच चुका है, जो कि 2.9 टाइम के आसपास था। तो मतलब कंपनी अपने कैपेसिटी यूटिलाइजेशन का बहुत बेहतरीन यूज कर रहा है। इस कंपनी कैश फ्लो स्टेटमेंट भी साफ साफ नजर आता है कि 2017 में 14 करोड़ के आसपास ऑपरेटिंग कैश फ्लो था, जो 2020 में दो, 209 करोड़ के आसपास, 210 करोड़ के आसपास पहुंच गया। सो कंपनी का cash flow from operation increase हो रहा है, मतलब कंपनी का प्रॉफिट और इंक्रीज होगा आने वाले टाइम में। साथ साथ में ये भी शो करता है कि कंपनी का बिजनेस ग्रो हो रहा है, कंपनी का साइज ग्रो हो रहा है, इसके लिए कंपनी का cash flow from operation grow हो रहा है। साथ साथ में कंपनी फ्री कैश फ्लो भी जनरेट करी, यहाँ पे साफ साफ नजर आ रहा है। 11 करोड़ था, फिर 14 करोड़, फिर 150 करोड़। सो कंपनी के पास पैसे की कमी बिल्कुल नहीं है। सो यहां से पूरा का पूरा हमने समझ लिया कि कंपनी का जो फिलहाल जो करंट सिचुएशन, जो भी एक्शन ले रहे हैं, जो भी उनका प्लानिंग स्ट्रैटेजी है, वो पूरा का पूरा साफ दिख रहा है। लेकिन ये स्टॉक के अंदर एंट्री आज भी लिया जा सकता है, लेकिन I am not a SEBI registered analyst, तो आप अपना एनालिसिस भी जरूर करो। लेकिन ये स्टॉक के अंदर अगर आपको एंट्री करना है तो मिनिमम 5 इयर्स के नीचे का बिल्कुल मत सोचना, क्योंकि ये कंपनी खुद कह रही है 2025 के बाद हम और अच्छा रेवेन्यू कमाना स्टार्ट करेंगे, मतलब पोटेंशियल है। साथ साथ में बड़े इन्वेस्टर ने इस कंपनी में निवेश किया, स्मार्ट मनी, साथ साथ में कंपनी सॉफ्ट जेल में अवेलेबल है जहां पे अच्छा खासा मार्केट शेयर है। सो ये कंपनी छोटा स्मॉल कैप है, तो मेरे ख्याल से 5-6 साल में मिड कैप या और ऊपर जाने का पोटेंशियल भी रखता है। सो होप सो इस कंपनी का बिजनेस अपडेट आपको अच्छा लगा हो। सो प्लीज इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Thank you so much.